सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग सभी? I hope आप सभी लोग काफ़ी बढ़िया होंगे। स्वागत करते हैं आप सबका MP Board Education के यूट्यूब चैनल पर। तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के वीडियो में बात करेंगे objective preparation for MP board exam. तो एमपी बोर्ड में जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं भैया, वहां पर बहुत सारे स्टूडेंट्स फंस जाते हैं। आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो एमपी बोर्ड में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, मतलब दो नंबर के, तीन नंबर के, चार नंबर के या फिर पांच नंबर के अगर आते हो आपके एग्जाम में, तो, तो ये जो क्वेश्चंस होते हैं, यहाँ के क्वेश्चंस तो लोगों से बन जाते हैं, बट प्रॉब्लम आती है ऑब्जेक्टिव्स में। ऑब्जेक्टिव्स जो क्वेश्चंस होते हैं, ये क्वेश्चंस थोड़े से बाहर से आते हैं। तो कैसे क्वेश्चंस बाहर से आते हैं, कौन से क्वेश्चंस हमारे सिलेबस के अंदर से या फिर हम लोग बोल सकते हैं जो कि प्रीवियस ईयर से आते हैं, तो उनके ऊपर हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। एक और बात स्टार्टिंग में बोल देनी चाहिए हमें, लेकिन अब बोल देते हैं आप लोगों से, ये वीडियो सभी के लिए है। क्लास टेंथ, क्लास ट्वेल्थ, किसी भी स्ट्रीम वाले हो आप लोग, आर्ट वाले हो या फिर आप लोग पीसीएम वाले हो, पीसीबी वाले हो, कॉमर्स वाले हो, एग्रीकल्चर वाले हो, सबके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए तो वीडियो को करते, करते हैं स्टार्ट हम लोग। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे ऑब्जेक्टिव्स में मेन सब्जेक्ट के साथ, ठीक है। आपके जो मेन सब्जेक्ट्स होते हैं, मेन सब्जेक्ट का मतलब क्या हुआ भैया, यहाँ पर मेन सब्जेक्ट का मतलब हुआ कि जो आपके लैंग्वेज ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे इंग्लिश, हिंदी, अगर आपके संस्कृत है तो संस्कृत हो गया, उर्दू हो गया, ये जो सब्जेक्ट्स होते हैं ये आपके लैंग्वेज सब्जेक्ट होते हैं। लेकिन जो मेन सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कि आपका पीसीएम हो गया, पीसीबी हो गया, अकाउंट्स हो गया, बिजनेस हो गया, ठीक है, ये जो सब्जेक्ट्स होते हैं इस प्रकार के, ये आपके मेन सब्जेक्ट्स होते हैं। तो यहाँ पे बच्चों को आती है प्रॉब्लम्स ऑब्जेक्टिव्स में। तो अगर आप लोग टारगेट कर रहे हो 90%, अगर आप लोग टारगेट कर रहे हो 90% या फिर 90% प्लस, तो अब आप लोगों को ऑब्जेक्टिव के ऊपर अच्छे से प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। देखिएगा एमपी बोर्ड में क्या होता है, लगभग 40% जो क्वेश्चंस होते हैं, 40% ऑब्जेक्टिव हमें बोलना चाहिए, क्वेश्चंस नहीं बोलेंगे, अब हम लोग बोलेंगे ऑब्जेक्टिव्स। तो 40% जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं ये या तो हमारे पीवाईक्यू मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो होते हैं लास्ट 10 साल के, लास्ट 10 साल के, वहां से रिपीट हो जाते हैं, ठीक है। अब ये आंकड़ा थोड़ा सा वेरी कर सक-, वेरी कर सकता है, 5-10% में यहाँ पे फर्क आ सकता है, ठीक है। लेकिन इससे ज्यादा लगभग 40-45% या फिर पे-, अ, 35-40% इतने ही आपके पीवाईक्यू से आते हैं। बाकी के जो आपके 60% के लगभग हो गए ये आपके बाहर से आते हैं, ठीक है। बाहर से आने का मतलब क्या है, बाहर से आने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आउट ऑफ सिलेबस आते हैं, आउट ऑफ सिलेबस नहीं, लेकिन जो चीजें आपने नहीं पढ़ी होती है वो यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। जो चीजें आपने नहीं पढ़ी, मतलब जिस तरीके से आपने नहीं पढ़ा है वैसा भी आ सकता है, ठीक है। आपने कोई सा टॉपिक पढ़ा है, टॉपिक आपने पढ़ लिया, लेकिन हो सकता है कि आपने टॉपिक को उस तरीके से नहीं पढ़ा जिस तरीके से ऑब्जेक्टिव बनता है, ओके। तो इस वजह से हम बोल रहे हैं कि ये थोड़ा सा बाहर से आता है, डायरेक्ट आपको पीवाईक्यू से नहीं मिलता है, ठीक है। अब बाहर से कहां से आ सकता है, या तो परीक्षा बोध से आ सकता है, परीक्षा अध्ययन से आ सकता है, या फिर कोई अदर एग्जाम की जो पेपर्स होते हैं वहां से उठ के आ जाता है, ठीक है, अदर एग्जाम। तो अब इनमें से क्या करें क्या ना करें, या फिर आप लोग सोच सकते हो बोध अध्ययन हो गई हमारी, जीबीआई जो आती है एमपी बोर्ड में, ठीक है, जीपीएच जो आती है हमारी, वहां से आ सकते हैं। तो यही संभावना होती है बाहर से आने का मतलब। यहां पर अब कोई कंफर्म नहीं है कि कहां से आएगा कहां से नहीं आएगा, बट एक बात जो देखी गई है, स्टूडेंट को किस तरीके से प्रिपरेशन करना चाहिए, उनका जो मेन गोल होना चाहिए वो सबसे पहले तो यहाँ पे होना चाहिए, क्योंकि जो हमारे हाथ में है उन्हें तो हम लोग कम से कम कर लें, हमारे जो हाथ में है उन्हें हम लोग सबसे पहले कर लें। जैसे ही आपके ये कंप्लीट हो जाएंगे फिर आप लोग यहाँ पे आ जाओगे। अब एक बात ध्यान रखना, इसका कोई अंत नहीं है, इसका कोई अंत नहीं है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर रुकना भी पड़ेगा कहीं कहीं पर। आपको ये चीज अच्छे से समझाते हैं हम लोग। जैसे मान मान लीजिए आपने कोई सा टॉपिक पढ़ा, ठीक है, अब आपकी संभावना ये है कि आप लोग इस इसमें से जो क्वेश्चंस आएंगे वो आप लोग कर जाओगे, वो आप लोग कर जाओगे, ये सबसे ज्यादा संभावना होती है। क्योंकि ऑब्जेक्टिव्स में क्या होता है भैया, एमसीक्यू टाइप हो गया, फिल इन द ब्लैंक्स हो गया, वन सेंटेंस हो गया, मैच द कॉलम हो गया, ट्रू फॉल्स हो गया, जो भी आता है वहां पर आपको कुछ ऑप्शंस या फिर कुछ हिंट मिल जाती है। ओके, सो यहां पर संभावना ये होती है कि आप लोग मैक्सिमम जो क्वेश्चंस हैं वो कर दोगे, ठीक है, ये बात होती है। यहां पर भी साठ परसेंट में से मात्र जो दस परसेंट होते हैं, ठीक है, अगर हम लोग इसमें से भी देखें तो जो दस परसेंट पंद्रह परसेंट का जो फर्क आता है यही थोड़ा सा हार्ड आता है, बाकी तो ईजी आते हैं, ऑब्जेक्टिव्स ईजी आते हैं जो कि एक स्टूडेंट कर सकता है अगर उसने मीडियम लेवल की पढ़ाई कर रखी है। सिर्फ दस से पंद्रह परसेंट जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो थोड़े से डिफिकल्ट आते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे बढ़िया स्ट्रेटेजी आपकी यह होनी चाहिए, आपको फॉलो करनी है ब्लूप्रिंट, ठीक है, ब्लूप्रिंट। तो ब्लूप्रिंट में ऐसे चैप्टर को देखो जहां से मैक्सिमम ओटी आ रही है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आ रहे हैं। जैसे किसी चैप्टर से पांच ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं तो आपको उसको ज्यादा टाइम देना है। अगर किसी किसी चैप्टर से सिर्फ एक ओटी आ रही है, एक ऑब्जेक्टिव आ रहा है, तो आपको इतना फोकस नहीं करना है, वहां से सिर्फ पीवाईक्यू कर लो, इतना काफी है, ठीक है, आगे इसमें जाने की जरूरत नहीं है। जहां पे पांच ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं, चार आ रहे हैं, तीन आ रहे हैं, वहां पे आप लोग थोड़ी सी मेहनत कर सकते हो अपने हिसाब से। बाकी अगर कहीं से एक ऑब्जेक्टिव आ रहा है, दो ऑब्जेक्टिव आ रहा है और आप पता चल रहा है कि बहुत ज्यादा उसमें मेहनत कर रहे हो, बोध लगा रहे हो, अध्ययन लगा रहे हो, जीबीआई लगा रहे हो, सब लगा रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए आप लोगों के साथ। जहां से मैक्सिमम ओटी आ रही है उन्हीं को आप लोग तैयार करो। Physics ले लो आप लोग, Chemistry ले लो, कुछ भी सब्जेक्ट आप लोग ले लीजिए, वहां पर यही स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है। हमने क्या कर रखा है आप लोगों के लिए, Physics में, Chemistry में, इन दोनों सब्जेक्ट्स में, तो हमने आपको परीक्षा बोध के ऑब्जेक्टिव्स भी सॉल्व करवा रखे हैं। और Physics में तो हमने आप, आपके लिए एक चीज कर दी है कि हमने जो 10 साल के बेस्ट ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, जो टॉप ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, वो भी सॉल्व करवा रखे हैं। ठीक है, Physics की बात कर रहे हैं तो इनकी तो आपको ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी ऑब्जेक्टिव्स में। मैथ्स में है तो मैथ्स में आपको समझा दिया है कि लास्ट ईयर के ऑब्जेक्टिव्स कर लो, उसके बाद परीक्षा बोध, परीक्षा अध्ययन जो भी आपको सही लगे वहां से जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं उनकी प्रिपरेशन कर लो। लेकिन ध्यान ये रखना कि जहां से सबसे ज्यादा ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं उन्हीं की तैयारी आप लोग इस तरीके से करें। थोड़ा सा आपको यहाँ पर रिस्क लेना पड़ता है यार, ठीक है, कैलकुलेटेड रिस्क जिसको हम लोग बोलते हैं, कैलकुलेटेड रिस्क जो होती है हमारी, वो आपको यहाँ पर लेनी पड़ेगी, क्योंकि बिना रिस्क लिए यहाँ पर आप लोग 90% नहीं ला सकते। क्योंकि ये चीज़ ऐसी है कि अगर आप लोग एक चैप्टर लेकर बैठोगे, बोध का खत्म करोगे, फिर जीबीआई का खत्म करोगे, जीपीएच का खत्म करोगे, अध्ययन का खत्म करोगे, तो इसमें एक ही चैप्टर जहां से मात्र एक नंबर का आ रहा है उसमें आप बहुत टाइम दे दोगे, इस वजह से आपका सिलेबस कवर नहीं हो पाएगा। तो अगर आप लोग 90% की तैयारी कर रहे हो, 90 प्लस की तैयारी कर रहे हो, तो आपको यही करना चाहिए। ठीक है, Physics और Chemistry की अगर मैं बात करूं, मेरे खुद के 97, 98 मार्क्स आए थे ओवरऑल आउट ऑफ 100। तो मैंने भी यही स्ट्रेटेजी फॉलो करी थी। लास्ट ईयर के जो ऑब्जेक्टिव्स थे अच्छे से कर लिए थे। इसके बाद बोध के जो ऑब्जेक्टिव्स थे, जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स थे, जो कि हमारे ज़्यादा वेटेज कैरी करते हैं, उनको अच्छे से कर लिए थे। इसके अलावा अध्ययन के जो ऑब्जेक्टिव्स थे वो अच्छे से किए थे। इसके बाद हमारे पास जीबीआई नहीं चलती थी उस टाइम पर, जीपीएच चलती थी। यहाँ से जो क्वेश्चन बैंक थी उस टाइम पर, क्वेश्चन बैंक आती थी, वहाँ वहाँ पर जो क्वेश्चन होते थे वही यहाँ पर दिए हुए होते थे, तो उनकी तैयारी हमने करी थी इस तरीके से। लेकिन हमने सारे चैप्टर्स नहीं करे थे, हमने सिर्फ जो इंपॉर्टेंट है ओटी जहां से आती है वहां से करे थे, क्योंकि हमने टॉपिक्स तो सारे पढ़ रखे थे, टॉपिक्स तो सारे पढ़ रखे थे, तो कुछ रिस्क जो हमने ली थी वो यहाँ पर ली थी, जहां से एक या दो नंबर के ऑब्जेक्टिव्स आते हैं वहां पे हम रिस्क ले, रिस्क ले सकते हैं और वहां पर भी हम लोग कर सकते हैं। रिस्क का मतलब यह है कि अगर क्वेश्चंस आता है, हमें समझ में आ जाता है, तो हम लोग उसे कर सकते हैं। आई बात समझ में? ऐसा नहीं है कि क्वेश्चंस आउट ऑफ सिलेबस आ जाएगा, आएगा वही जो आपने पढ़ा है। ठीक है, तो ये चीज होती है। तो इस तरीके से करोगे तो आपकी ऑब्जेक्टिव की बेस्ट प्रिपरेशन हो जाएगी। इसके अलावा एक और चीज आपको बता दें, यहां पर आप लोग देखेंगे, इसको क्लियर कर लेते हैं। तो हमारा जो MP Board Education App है इसको थोड़ा सा ऑन कर लेते हैं, इसकी वॉइस बिल्कुल जीरो कर लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देखेंगे, अगर क्लास टेंथ वाले आप लोग हो तो आप लोग यहाँ पे जाइएगा, कोर्स के सेक्शन में जाइएगा, यहाँ पर हमने क्लास टेंथ का कोर्स बना रखा है। इसके अलावा अगर आप लोग पीसीएमबी वाले हैं तो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से आपको अलग अलग टाइप के कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे, हिंदी, इंग्लिश, Physics, Chemistry. इसके अलावा हमारे पास रसायन शास्त्र है, भौतिकी का है, हिंदी मीडियम वालों के लिए मैथ्स का कोर्स है यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर ऑब्जेक्टिव्स भी है, साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी है। कॉमर्स के ऊपर चलते हैं। कॉमर्स में आप, आप लोग देखेंगे बिजनेस का कोर्स हमारे पास है, बिजनेस स्टडी का।
इसके बाद इंग्लिश का कोर्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, अकाउंटेंसी का कोर्स देखने को मिलेगा, ठीक है, हिंदी का कोर्स भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये कुछ था हमारे लिए। तो यहाँ पर आपके ऑब्जेक्टिव की तैयारी हमने करवा रखी है। एक और चीज अब बात कर लेते हैं हमारे लैंग्वेज ओरिएंटेड सब्जेक्ट की। लैंग्वेज ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स की मतलब हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत या फिर आप लोग उर्दू वाले हैं तो उनके लिए। तो लैंग्वेज ओरिएंटेड जो सब्जेक्ट्स होते हैं, हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत, या फिर हम लोग उर्दू की बात करें तो उर्दू, तो ये जो सब्जेक्ट्स होते हैं भैया हमारे, तो इनमें आपको क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है। स्ट्रेटेजी बहुत सिंपल है। अगर आपके पास बोध हो या फिर आपके पास अध्ययन हो, ठीक है, या अगर ये नहीं भी है और अगर आप लोग हिंदी इंग्लिश वाले हैं तो हमारा जो कोर्स है वहां से कर लेना ऑब्जेक्टिव्स, इतने काफी हैं। लैंग्वेज ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स में जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो 80% जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो इन्हीं बुक से आते हैं, बोध अध्ययन से या फिर हमने जो आपको दिए हुए वहीं से आते हैं, ठीक है। हमने तो और सिलेक्टेड आपके लिए बना रखे हैं, वो भी कर लोगे तो 80% आपके ऑब्जेक्टिव्स हो जाएंगे। अब जो 20% ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो कहाँ से आते हैं भैया? वो आपके आते हैं कॉन्सेप्ट से, कॉन्सेप्ट्स, क्योंकि यहाँ पे आती है आपकी ग्रामर। इंग्लिश में जैसे ग्रामर आती है, संस्कृत में ग्रामर आती है, हिंदी में ग्रामर आती है, व्याकरण आती है, समझ रहे हो आप लोग। तो यहाँ पर तो आपको प्रैक्टिस का खेल है, ठीक है। अगर आपने अच्छी प्रैक्टिस कर रखी होगी तो आपके बन जाएंगे। तो ये होता है। तो ऑब्जेक्टिव की टेंशन आपको किस में लेनी है, मेन सब्जेक्ट्स में लेनी है, बाकी इन सब्जेक्ट में तो कोई दिक्कत वाली बात आपको होनी नहीं चाहिए। तो यार ये सब कुछ था। आई होप ऑब्जेक्टिव सब कुछ आपको क्लियर हो गया है, किस तरीके से आपको स्ट्रेटेजी अब बनानी है, कौन-कौन से चैप्टर्स को आपको टारगेट करना है ऑब्जेक्टिव के लिए, ये आपके लिए होने वाला है। बाकी यार आप लोगों के लिए हमारा चैनल है, Telegram Channel, टेलीग्राम का चैनल हमारा है, यूट्यूब का चैनल हमारा है, ऐप हमारा है, सब कुछ तो है आप लोगों के लिए यार। हम सब आपके लिए बस लगे हुए हैं। आप लोग अच्छे से पढ़ाई करो, ऑब्जेक्टिव की टेंशन ज़्यादा मत लो, ऑब्जेक्टिव्स आपके हो जाएंगे अगर आपने अच्छी स्ट्रेटेजी फॉलो करी है तो। सो, ये सब कुछ था। आई होप आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। So thank you everyone.